अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, कतर से सबसे पहली जो खबर आज को मैं सुनाने वाला हूँ, उससे पहले बता दूँ दोस्तों, यदि कोई भी मन में आपके सवाल हो फ्लाइट वीज़ा किसी के बारे में, कतर के बारे में कोई जानकारी चाहते हो तो मुझसे कमेंट करके कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हो। मैं कोशिश करूँगा आप लोगों को सवालों का जवाब देने के लिए। तो सबसे पहली खबर दोस्तों जो आ रही है कतर से, वो दोहा बैंक से आ रही है। तो साथियों, दोहा बैंक के जो सीईओ थे, जो जिसे चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कहा जाता है, उनका नाम था डॉक्टर आर सीतारमन, जो कि लगभग पंद्रह सालों से दोहा बैंक के वो दोहा बैंक के वो सीईओ रह चुके हैं। दोस्तों फाइनली उन्होंने कल के दिन उसका उन्होंने रिज़ाइन दे दिया है। ये लग, उनको 2007 में अपॉइंट किया गया था कतर दोहा बैंक में। तो दोस्तों उनके तरफ से वहाँ पे रिज़ाइन दे दिया गया। रिज़ाइन देने का रीज़न को अभी तक दोस्तों वहाँ पे पब्लिश नहीं किया गया था मीडिया में। अब क्यों उन्होंने रिज़ाइन दिया इसके बारे में कोई अपडेट्स नहीं है। पर दोहा बैंक के जो सीए थे कल के दिन, जिनका नाम है सीतारमन साहब, वो कल के दिन वो रिज़ाइन ऑफिशियली दे चुके हैं। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों मलाला। अब दोस्तों आप जानते होंगे कि दुनिया की सबसे कम उम्र में जो नोबेल पुरस्कार पाने वाली जिनका नाम है मलाला, वो कल के दिन वर्ल्ड कम्युनिटी को दोस्तों एक वहाँ बैठक की गई थी, उनसे कतर के लोग भी शामिल थे। उनका नाम है मलाला यूसुफज़ई। उनके द्वारा दोस्तों बताया गया है कि तालिबान में जो लड़कियों को लेकर जितने भी स्कूल कॉलेजेस को बंद
नागरिक उड्डयन मंत्रालय यानी डीसीए की तरफ से बढ़ता कोरोना मामले को रोकने के लिए तेईस मार्च 2020 को भारत से अंतर्राष्ट्रीय कमर्शियल यात्री विमानों को सभी को रोक लगा दी थी, जैसा कि मैंने आपको बताया। अब वैक्सीन का दोस्तों काम है वो काफ़ी तेज़ी से चल रहा है, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीनेटेड किया जा रहा है और बहुत ही कम केस पूरी दुनिया में भी आ रहा है और भारत में भी काफ़ी कम केस आ रहा है। इसी को देखते हुए साथियों अंतर्राष्ट्रीय फ्लाइटों को 27 मार्च यानी रविवार को कल से ही सभी फ्लाइटों को दोबारा परिचालन स्टार्ट कर दिया गया, यानी शुरुआत कर दिया गया है। उसमें से सरकार के द्वारा कुछ गाइडलाइंस वगैरह लगाई गई है। गाइडलाइंस क्या है मैं आपको बता देता हूँ एक एक करके। ये गाइडलाइंस के बारे में आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आप यदि फ्लाइट में ट्रैवल करते हो तो ये गलती आपको नहीं करनी है। तो पहला दोस्तों गाइडलाइंस है, हवाई अड्डे यानी एयरपोर्ट या विमान में मास्क पहनना अनिवार्य होगा। यानी जैसे ही आप एयरपोर्ट पहुंचते हो और विमान के अंदर यानी फ्लाइट के अंदर जाते हो तो आपको मास्क लगाना होगा। एयरपोर्ट पर सुरक्षा कर्मियों द्वारा की गई पेट डाउन तलाशी फिर से शुरू की जाएगी। दोस्तों पेट डाउन जो तलाशी पहले की जाती थी दो हज़ार 2020 से पहले, तो वो पेट डाउन तलाशी दोस्तों बंद कर दिया गया था, पर फिर से दोबारा इसे स्टार्ट कर दिया गया है। कोविड के निर्देशानुसार अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों पर तीन सीटों को खाली रखने का प्रतिबंध भी हटा दिया गया। यानी दोस्तों एक सीट छोड़कर जो आपको बैठाया जाता था, यदि आप ट्रैवल किए होंगे कुछ कुछ दिनों के बीच में, तो आपको पता होगा कि बीच में गैप रखा जाता था, तो वो भी गैप को अब हटा दिया गया है। तीनों सीट में आप यात्री बैठ पाएंगे।
कोरोना के मामलों कमी आने पर चालक दल के सदस्यों के लिए पूर्व पीपीई किट की आवश्यकता खत्म कर दी। दोस्तों पीपीई किट की जो आवश्यकता होती थी वो भी अब खत्म कर दिया गया है। तो साथियों जो भी लोग आप ट्रैवल करना चाहते हो आपके लिए बहुत ही बढ़िया खबर थी ये, क्योंकि अब फ्लाइट जो है वो स्टार्ट नॉर्मल हो चुका है। अब दोस्तों एक छोटी सी खबर की ओर हम जान लेते हैं जो कि कतर से आ रही। दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप को लेकर कतर एनर्जी की तरफ से कल के दिन अनाउंसमेंट किया गया है कि फीफा कप, फीफा वर्ल्ड कप और कतर एनर्जी के बीच में ऑफिशियल पार्टनर रहेंगे इस बार मैच के दौरान। तो कतर एनर्जी की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथ ही नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।